अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, सोशल कंटेंट के सवालात पेश किए जा रहे हैं। यहाँ पर सवाल देकर डायरेक्ट जवाब दिया जा रहा है ताकि वीडियो तवील ना हो सके। ज़रूरत पड़ने पर ब्रीफ एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा। Question number 69, national income means, कौमी आमदनी के माने। आंसर इनकम ऑफ नेशन, यानी एक कौम की आमदनी। तमाम ज़राए से हासिल होने वाली मुल्क की जुमला आमदनी को कौमी आमदनी नेशनल इनकम कहते हैं। किसी भी मुल्क की तरक्की का इजहार कौमी आमदनी नेशनल इनकम से होता है। अगर कौमी आमदनी को जुमला आबादी से तकसीम कर दिया जाए तो फ़ीकस आमदनी हासिल होती है, यानी इनकम पर कैपिटा। अगर कौमी आमदनी में इजाफ़ा हो तो फ़ीकस आमदनी में इजाफ़ा होता है। अगर फ़ीकस आमदनी में इजाफ़ा हो तो कौमी आमदनी नेशनल इनकम में इजाफ़ा होता है। बहरहाल किसी भी मुल्क की तरक्की का दारोमदार कौमी आमदनी नेशनल इनकम पर होता है। Question number 70, macro economics gives importance to, कुल्ली माशियात इसको अहमियत देता है। आंसर नेशनल इनकम, कौमी आमदनी। डियर स्टूडेंट, माशियात को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, एक मैक्रो इकनॉमिक यानी कुल्ली माशियात और दूसरा है माइक्रो इकनॉमिक जुज़वी माशियात। अगर हम किसी एक जुज़ का मुताला करते हैं तो उसे माइक्रो इकनॉमिक या जुज़वी माशियात कहा जाता है। अगर तमाम उमूर का तफसीली मुताला करते हैं तो उसको मैक्रो इकनॉमिक या कुल्ली माशियात कहा जाता है। कौमी आमदनी क्योंकि ये टोटल इनकम है, लिहाजा इसका शुमार कुल्ली माशियात यानी मैक्रो इकनॉमिक में होता है। Question number 71, resources finding their best use in producing products that people want is called. अशिया की पैदावार में ज़राए का बेहतर इस्तेमाल जो अवाम चाहती है कहलाता है। आंसर इकनॉमिक एफिशिएंसी यानी माशी काबिलियत।
Question number 72, Adam Smith defined economics as. Adam Smith के मुताबिक माशियात की तारीफ़ है। आंसर साइंस ऑफ वेल्थ यानी दौलत की साइंस। आदम स्मिथ एक माहिर माशियात है। इन्होंने एक मशहूर किताब लिखी जिसका नाम है वेल्थ ऑफ नेशन। माशियात में आदम स्मिथ की तारीफ़ काफ़ी फेमस है। आदम स्मिथ ने यानी माशियात को साइंस ऑफ वेल्थ यानी दौलत की साइंस कहा है। Question number 73, any goods or service that satisfies a human want and which is scarce is called. कोई शय या खिदमत जो इंसानी ख्वाहिश की तकमील करती है और जो कमयाब है कहलाती है। आंसर इकनॉमिक गुड्स यानी माशी अशिया। Question number 74, the directive principles of state policy are enshrined in this part of the Constitution. हुकूमती हिकमत अमली पॉलिसी के उसूल ख़ास तौर पर याद दही की खातिर इस हिस्से में फ़राहम किए गए हैं। आंसर पार्ट फोर्थ यानी चौथे हिस्से में, दस्तूर के चौथे हिस्से में डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स का जिक्र किया गया है। इसको रहनुमायाना उसूल भी कहते हैं। Question number 75, the mineral used in plastic and electrical goods manufacturing is. Plastic और बरक़ी अशिया की तैयारी में इस्तेमाल होने वाली धात है। आंसर माइका अबरक। Question number 76, the main disadvantage of a joint family is. मुश्तरका ख़ानदान का ये एक अहम नुकसान है। आंसर नो इंडिविजुअल फ्रीडम, इसमें इनफरादी आज़ादी नहीं होती। Question number 77, the word secular was added to the preamble through this constitutional amendment. इस दस्तूरी तरमीम के ज़रिए दिबाचा में लफ्ज़ सेकुलर का इजाफ़ा किया गया।
आंसर 42 अमेंडमेंट यानी बयालीसवीं तरमीम। डियर स्टूडेंट, तरमीम का मतलब तब्दीली लाना है, यानी दस्तूर में बयालीसवीं तरमीम के ज़रिए दस्तूर के दिबाचा में सेकुलर का लफ्ज़ इजाफ़ा किया गया। दिबाचा का मतलब यानी दस्तूर की तमहीद को दिबाचा कहा जाता है, यानी preamble. Question number 78. The traffic police extends his left arm horizontally from the shoulder and parallel to the ground with his palm facing front and its back towards the rear vehicles. This signal intends. Traffic police अपना बायां बाजू कंधों से उफ़क़ी सिमत में जो कि ज़मीन के मुतवाज़ी होता, हथेली सामने की जानिब बताते हुए और पुश्त गाड़ियों की जानिब हो, तब ये सिग्नल बताता है कि। Answer to stop vehicles approaching from behind. पीछे से आने वाली गाड़ियों को रोकना है। डियर स्टूडेंट, टेट एग्ज़ाम में या टीआरटी एग्ज़ाम में ट्रैफिक के मुतालिक एक या दो क्वेश्चन कंपलसरी रहते हैं।